Hi friends, hope आपने मेरी ठंडाई की रेसिपी देखी है। आज एक और holi special recipe लेके आई हूँ जो कि है मटरी, और ये है मेथी की मटरी जो कि एयर फ्राइड है। हमने थोड़ा हेल्दी वर्जन में बनाया है इसको, मैदा नहीं डाला है। इसको हमने बनाया khapli aate और chole से। जी हाँ, chole का एक पेस्ट डाला है। पूरी रेसिपी कैप्शन में है। khapli aata जिसका ग्लाइसीमिक इंडेक्स बहुत कम होता है और it is very rich in protein and fibre. Chole भी काफ़ी प्रोटीन रिच होता है, फाइबर रिच होता है। तिल डाला है which is very rich in calcium. Kasuri methi, नमक, हल्दी, सूखी लाल मिर्च, मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है बट आप नॉर्मल वाली लाल मिर्च भी, देगी मिर्च भी डाल सकते हैं। अमचूर डाला है इसमें, ajwain डाला है जो कि पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें थोड़ी सी हींग भी डाल सकते हैं आप। और फैट के लिए हमने इसमें सिर्फ ये दो tablespoon घी डाला है। आप ऑयल भी डाल सकते हैं, बस रिफाइंड ऑयल मत डालिएगा। आप ग्राउंडनट ऑयल डाल सकते हैं, आप इसमें ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं, आप इसमें सेसमी ऑयल भी डाल सकते हैं। सो, इसका हम एक डो बनाएंगे और पहले इनिशियली पानी नहीं डालिएगा बिकॉज़ chole के पेस्ट में ऑलरेडी पानी होता है। Chole का एक थिक पेस्ट यूज़ किया है हमने। सब चीज़ों को आप अच्छे से मिला के एक डो बनाएं। इनिशियली पानी नहीं लगेगा, बाद में थोड़ा सा पानी लगेगा, बट एक स्टिफ डो बनना है। और क्योंकि khapli aate में लिटरली ज़ीरो ग्लूटेन होता है तो इसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए ज़रूर छोड़ें, नॉर्मल आटे से ज़्यादा और मैदे से तो बहुत ज़्यादा। तो कम से कम तीन घंटे आप इसको एक क्लॉथ से कवर करके रूम टेम्परेचर पे रेस्ट करने को छोड़ दीजिएगा। एसी रूम में बस मत छोड़िएगा, नॉर्मल किचन में आप छोड़ दीजिए। उसके बाद हम इनकी छोटी-छोटी पूरियाँ बेलेंगे और ये स्टेप मत भूलिएगा क्योंकि हमें इसे बेसिकली पूरी के जैसे पफ अप नहीं करना है। तो ये हमारी मठरी बन रही है। बस इसको आप आ, कांटे से पोक करें और बस इसको आप हल्का सा घी लगा के या ऑयल लगा के एयर फ्राई कर लें। मैंने 175 डिग्री पे 12 मिनट एयर फ्राई किया है इन्हें। और थिकनेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। दैट्स इट, ये रेसिपी रेडी है। इसको आप स्टोर करें, एंजॉय करें and wishing you all a very happy Holi. Lots of love to all of you.